गर्मी के सीज़न में तो बहुत सारे ठंडे ठंडे चीज़ घर में बनता रहता है। आज हम बनाएँगे नींबू पुदीना की पॉप्सिकल्स। बहुत ही आसानी से हम बना सकते हैं और शाम के टाइम इसको बच्चों को दे सकते हैं। तो चलिए अभी हमारा रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ मैंने एक कटोरी ले ली है, इसमें एक चम्मच हम सब्जा ले लेंगे। सब्जा को भिगो के हम पॉप्सीकल में डालेंगे। एक चम्मच सब्जा में करीबन 10-15 चम्मच हम पानी मिलाएँगे, क्योंकि सब्जा भीगने के बाद इसका क्वांटिटी ज़्यादा हो जाता है। 15-20 मिनट इसको रखेंगे। अभी हम एक नींबू ले लेंगे। एक नींबू में कम से कम दो चम्मच रस तो निकलता है। आप कितनी क्वांटिटी में बनाने वाले हो उसके ऊपर डिपेंड करता है पुदीना नींबू का क्वांटिटी कितना लोगे। मैं तो छः पॉप्सीकल बनाने वाली हूँ, इसलिए एक नींबू ले ली है और नींबू को कट कर ली है। अभी हम पुदीना की पत्ते लेंगे और पुदीना का पत्ता जो है ना, एक मुट्ठी मैंने ले ली है। पुदीना को तीन चार बार पानी में अच्छे से धो के मैंने लिए है। जब भी आप पुदीना को यूज़ करो मार्केट से लाने के बाद पानी में डाल के पंद्रह मिनट तक उसको छोड़ना है, फिर उसको पानी से निकाल के और दो बार धोना है। रफली इसको कट कर लेंगे, बारीक करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसको हमको ब्लेंड करना है। इस तरीके से बस कट करना है। अभी हम एक ब्लेंडर की जार ले लेंगे। छोटा वाला ब्लेंडर जार में ले रही हूँ क्योंकि क्वांटिटी कम है जो चीज़ हम बनाने वाले हैं। पुदीना के पत्ते को ले लेंगे, उसमें तीन चार चम्मच मैंने शक्कर ऐड की है और नींबू का रस भी ले लेंगे इस तरीके से। आप चाहे तो इसमें खड़ी शक्कर भी डाल सकते हो। सारी चीज़ को ब्लेंड करके ले आएँगे। ब्लेंड करने के टाइम इसमें मैंने बस दो चम्मच पानी ऐड किया था, फिर इसको एकदम बारीकी से ब्लेंड करके लाई हूँ। अभी हम उसको छानेंगे, उसके लिए एक छन्नी ले लेंगे। ब्लेंड किया हुआ पेस्ट को उसमें डाल देंगे। अभी हम ब्लेंडर जार में एक ग्लास पानी डाल के अच्छे से धो के ले आएँगे ताकि जो साइड में लगा हुआ मसाला है, पुदीना है, वो निकल के आ जाए। अभी आप देख सकते हो पुदीना की पत्ता जो है ऊपर रह गया है और नीचे प्योर जूस निकल के आ गया है। इसमें मसाला डालेंगे। आप अपने मनचाही मसाला डाल सकते हो, मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा चाट मसाला, उसके साथ ले लेंगे नमक। ये सादा वाला नमक है वन फोर टी स्पून और काला नमक लेंगे हाफ टी स्पून। काला नमक से ही इसका जो टेस्ट है ना बहुत ही बढ़िया आता है। सारे चीज़ को एक बार मिला देंगे। इसमें ना अभी हम और थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, फिर हम भिगोई हुई सब्जा को इसमें डालेंगे। क्वांटिटी आप आपके हिसाब से डाल सकते हो, थोड़ा कम या थोड़ा ज़्यादा। एक बार फिर से मिला देंगे। एक पॉप्सीकल का मोल्ड ले लेंगे, इसमें हम पॉप्सीकल बनाएंगे। तो ये जो सांचा मैंने लिया है, हर सांचा में हम भर लेंगे हमारा जो ड्रिंक बनाए हैं। ऊपर से और थोड़ा थोड़ा इसमें हम सब्जा ऐड करेंगे ताकि पॉप्सीकल जो है बनने के बाद अच्छा दिखे।
ऊपर जो थोड़ा थोड़ा गिर गया है जो लिक्विड, उसको क्लीन कर लेंगे। टिश्यू में हल्के से पोंछ लेंगे। मोल्ड का कवर को बंद कर देंगे और इसको रेफ्रिजरेटर में पाँच से छः घंटे तक रखेंगे, फिर लाके हम चेक करेंगे। छः घंटा हो चुका है तो फ्रिज से मैं निकाल के लाई हूँ पॉप्सिकल की मोल्ड को। अभी आप देख सकते हो कि कितनी अच्छे से सेट हो चुका है और टेस्ट में तो बहुत ही बढ़िया है क्योंकि nimbu pudina हम इसमें डाले हैं और काला नमक उसके साथ है। तो बर्फ़ के ऊपर इसको हम रख के सर्व करेंगे। बर्फ़ के ऊपर रखने से ये जो पॉप्सिकल है जल्दी मेल्ट नहीं होगा। आप देख सकते हो कितना बढ़िया दिख रहा है। जहाँ पुदीना ज़्यादा रह गया है वहाँ थोड़ा डार्क ग्रीन दिख रहा है, बाकी जो कलर है हल्का ग्रीन दिख रहा है। तो ये रेसिपी आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और इसके साथ जो मसाला मैंने डाला है आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। रेसिपी के बारे में आपके मन में जो भी क्वेश्चन है कमेंट सेक्शन में शेयर करें। इस तरीके की बहुत सारे नई नई रेसिपी के लिए मेरे पेज को फॉलो करें और लाइक ज़रूर करें। अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और ऑल नोटिफिकेशन की बटन को ऑन करें।